हेलो my dear बच्चा, how are you all guys? Hopefully आप सभी बच्चे सुपर डुपर बढ़िया शड़िया होंगे। तो चलिए क्लास नंबर तीन यानी कि आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं वो बताते हैं, बट पिछली दो क्लासेस में हम क्या कर चुके हैं उसको जानते हैं सबसे पहले। आ, तो हम लोग सबसे पहली क्लास के अंदर फंक्शंस का एक इंट्रोडक्शन देख चुके थे, टाइप्स ऑफ फंक्शन देख चुके थे, स्ट्रक्चर देख चुके थे, डेफ का क्या यूज़ है, फंक्शन कॉल क्या होती है, कितनी बार कॉल कर सकते हैं, एक से ज़्यादा फंक्शन बना सकते हैं कि नहीं बना सकते, फंक्शन डिफाइन होने से पहले कॉल होगा कि बाद में कॉल होगा, आ, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। उसके बाद की जो हमारी क्लास थी तो हमने पैरामीटर्स और आर्ग्यूमेंट्स देखे। Then हमने देखा कि एक्चुअल पैरामीटर और फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स या फॉर्मल पैरामीटर किसको बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर प्रीवियस क्लास लिखना चाहिए था। ओके, that's cool. अब हम आगे चलते हैं और यहाँ पर हम एक शब्द जो आपने पिछली क्लास में जो मैंने आपको होमवर्क दिया होगा उसमें आपने ज़रूर देखा होगा, that is return. Okay cool. अब रिटर्न क्या होता है? अगर हम इस नॉर्मल शब्द की बात करें तो रिटर्न का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ हमें वापस रिटर्न देना। आ, जैसे कि मैं आ, किसी के घर गई पार्टी पर, बर्थडे पर, तो मैंने गिफ्ट दिया या नहीं दिया, लेकिन उन्होंने मेरे को वापस रिटर्न गिफ्ट है जो दिया। ठीक है, इसमें ऐसी चीज़ हो सकती है कि मैं भी गिफ्ट लेकर के गई और वहाँ से मेरे पास में रिटर्न में भी गिफ्ट आया। ऐसा हो सकता है कि मैं कुछ नहीं लेकर के गई बट उन्होंने मुझे रिटर्न में गिफ्ट दिया। ये दोनों चीज़ें हो सकती हैं। अब ये जाना और आना रिटर्न का क्या रोल है या मतलब है? एक्चुअली में क्या है कि जब आप एक फंक्शन बनाते हो और आप उस फंक्शन को कॉल करते हो तो आप उसके साम साथ कोई वैल्यूज़ को भेजते हो और वो उस तरीके से एक्ट करता है। अब आप आंसर वहीं पर प्रिंट करा देते हो। आप आंसर वहाँ पर प्रिंट कराने की बजाय you want to take it back, यानी कि जिस फंक्शन ने कॉल किया है आप उसको वो आंसर वापस देना चाहते हो, that is called return. तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। जैसे कि इसमें चार चीज़ें लिखी हैं, function will no argument, function with no argument no return type, जो कि अभी तक आपने प्रोग्राम बनाए हैं। Function with argument but no return type, ये भी आप बना चुके हैं। Function with no argument but return type, ये अभी हम करेंगे। Function with argument and with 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 return, ये भी अभी हम करेंगे। ओके, सो अब इसके लिए हम पाईचार्म को ओपन करते हैं एंड यहाँ पर जैसे कि हम एक प्रोग्राम बनाते हैं। हाँ, कोई भी प्रोग्राम है जो बना सकते हैं, ऑड इवन ही अभी दिमाग में चल रहा है तो हम उसी को बनाते हैं। ठीक है, तो अभी मैंने क्या किया, n is equals to integer और यूज़र से इनपुट कर लिया। ठीक है, तो मैं कहती हूँ एंटर।
नंबर, ठीक है। अब आपने इसके अंदर काम करना है और वो भी इफ़ लगा करके, क्योंकि क्या काम है वो मैटर नहीं रखता, मैटर ये रखता है कि काम कैसे होगा, आपका फंक्शन कैसे एक्ट करेगा। सो, आप प्रिंट करते हो, आपने ए वन प्रिंट किया एंड यस आप एल्स प्रिंट कर रहे हो एंड आपने ऑड प्रिंट किया। अब ऐसी बात है कि आप इस फंक्शन को कॉल करेंगे, ठीक है। अब ये जो है ना, ये पहली कैटेगरी है। ये कौन सी कैटेगरी है? ये पहली कैटेगरी है। अब आपका आंसर जो आना है वो आएगा, जैसे कि अगर हम इसका आंसर देख ही लें, जैसे नौ डाला, आ, एक सेकेंड, नौ डाला तो उसने हमें आपको ऑड आंसर दिया, ठीक है। अब मैं आपको ये पहली कैटेगरी से रूबरू कराना चाहती हूँ, यहाँ पर जो आपने यहाँ पर लिखी है first first that is function with no no argument and no return type. ये पहली चीज़, पहले या पहला पॉइंट यहाँ पर, ठीक है। अब इसको देखेंगे तो ध्यान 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 दे करके सुनिए। नो आर्ग्यूमेंट, क्या आपने यहाँ से कोई आर्ग्यूमेंट भेजा? आपके मुंह से निकलेगा नो, ठीक है। क्या आप इसमें कोई रिटर्न कीवर्ड देख रहे हो? नो। तो no argument no return type, you just calling to this function, value accept हो रही है, काम हो रहा है, प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट चीज़ पर, जिसमें आप आर्ग्यूमेंट्स को भी भेजते हो, जो कि आप अभी अभी लास्ट क्लास में कर भी चुके हो। मीन्स टू से कि मैं क्या कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ कि ये जो मेरे पास में एन है ना, मैं इसको बाहर डिक्लेयर कर देती हूँ। लेट्स से कि I am declaring it outside the function, और फिर मैं क्या कर रही हूँ, इसको भेज रही हूँ और वहाँ पर एक्सेप्ट हो रहा है। अब इसका नाम एन भी हो सकता था और आप इसका नाम कुछ भी एम भी रख सकते हो, ठीक है। तो अब जब मैं इसको कॉल कर रही हूँ तो अब मैंने जो आंसर है, तो चलो आंसर तो आना ही आना है जो आना है, लेकिन ये आपकी दूसरी कैटेगरी के अंदर एंटर कर गया, ठीक है। दूसरी कैटेगरी मतलब बोले तो जिसमें आप आर्ग्यूमेंट तो भेज रहे हो but that function is not returning you anything, so which is number two, ठीक है। तो ये वाली बात, ठीक है। तो इसके अंदर हम इसको थोड़ा सा ऊपर लिखें और आपको बताएं। सो, पिछली बार जो हुआ था with no argument no return type, no argument and no return type. अब आप यहाँ से एक आर्ग्यूमेंट को भेज रहे हो और ये पैरामीटर है, एंड कौन सा पैरामीटर? फॉर्मल, एक्चुअल, है ना। एक्चुअल वैल्यू फॉर्मल के अंदर गई, काम हुआ और कूल। तो that means it is not returning you anything but yes it is accepting an argument, ठीक है, ओके कूल। अब हम यहाँ पर चलते हैं और इसके अंदर ऐसा कुछ करते हैं कि ये आंसर है ना जो हमारा, ये हमें वापस मिल जाए। तो मैं रिटर्न नाम का एक कीवर्ड यूज़ करूँगी और आपको ये इवन आंसर वापस दे देगा, ठीक है।
अब मैं रिटर्न मतलब बजाय कि आप वहीं पर प्रिंट कराने के आप कहते हो कि भाई उसका आंसर हमें वापस ला करके दे दो। आप उस आंसर का कुछ भी करना चाहें तो जब आप कॉल करते हैं ना तो आपकी मर्जी है कि आप यहाँ पर इसको ऐसे प्रिंट करा सकते हैं। तो जैसे कि अगर मैं इसको रन करूँ तो मैंने कहा एट, तो इसने मुझे आंसर दिया। तो आप यूँ ऐसे भी करा सकते हैं और otherwise what you can do, आप जैसे कोई अलग से वेरिएबल ले लिया, अब आप पी के अंदर वो रिसीव होगा और ऐसे भी करा सकते हैं कि पी को अलग से प्रिंट कराना, ये दोनों में से कोई भी चीज़ हो सकती है। ओके, आ, अपने पास एरर इसलिए क्योंकि मैंने आ, जो है सिंगल कोट या हाइफन दबा दिया था गलती से। ओके, तो अभी इसको देखो कि इसके अंदर काम कैसे होगा। इसके लिए यहाँ चलते हैं, इसको देखेंगे कि ये हमारे लिए कैसे काम कर रहा है। ओके, कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, सो अपने क्या करेंगे यहाँ पर no argument but returning a value. ठीक है, तो अभी आपको धीरे धीरे चीज़ें हैं जो समझ में आ, आ रही होंगी कि आखिरकार फंक्शन काम वर्क कैसे कर रहा है। आ, तो इसके अंदर क्या हो रहा है कि आपका फंक्शन है जी कूल, आपने कॉल किया जी कूल, अब आप यहाँ पर आए हो, ये कोई भी आपका जो है ऑड इवन मतलब चेक करेगा जो भी वैल्यू आप डालोगे। बात ये नहीं है, बात ये है कि आप यहाँ से क्या कर रहे हो, रिटर्न कर रहे हो, रिटर्न कर रहे हो मीन्स आप आंसर वहीं प्रिंट कराना। प्रिंट, अब बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है कि रिटर्न और प्रिंट में क्या अंतर है। अरे बच्चा, प्रिंट एक फंक्शन है जो आपको प्रिंट कराएगा, रिटर्न आपके फंक्शन के अंदर आपको आंसर वापस थ्रो कर रहा है। ठीक है, जैसे तुमने किसी को बॉल पकड़ाई, उसने उस बॉल के साथ जो भी किया किया, अब आपको वापस दे रहा है वो बॉल। ठीक है, मतलब वहीं पर प्रिंट नहीं करा रहा है ये इवन, तो ये आंसर आपको वापस मिलेगा। तो अगर मान लीजिए इवन होता तो जो कॉल करता है उसको आंसर मिलता है। अब ये वैल्यू इसमें रिसीव हो गई और उसको आप प्रिंट कर रहे हो। आप फर्दर पी की जो इवन है ना उसके साथ कुछ भी कर सकते थे। लेट सपोज कि ये आपको कोई इंटीजर वैल्यूज को भेज रहा है, ठीक है, लेट सपोज कि ये आपको कोई इंटीजर वैल्यू भेज रहा है, मैंने कहा नौ, आ, तो ये अगर मैं यहाँ पर आ, मैंने कोई जानबूझ के इवन वैल्यू डाली, इसने नौ रिटर्न किया, मतलब आप यहाँ से कुछ भी रिटर्न करा सकते हो। तो आप रिटर्न करोगे तो वो वैल्यू इसमें रिसीव होगी एंड सॉरी इसके थ्रू एक्सेप्ट होगी और इसके अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगी और उसको आप प्रिंट कर दोगे। अब आप पी के साथ कुछ भी करो, let suppose I am doing ऐसा कुछ, ठीक है, तो अभी वो नौ बार आपका खैर हो जाएगा। जैसे मैंने कहा आठ, तो even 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 even, तो कहने का मतलब है कि आप कुछ भी कर सकते हो उस रिसीव हुई वैल्यू के साथ में, जो भी आप करना चाहो। अब अगला पार्ट इसके अंदर देखते हैं which is a function with argument and with return type. So means to say कि अगर हम अपने फंक्शन के अंदर आर्ग्यू, हाँ ये हमने देख लिया actually, so sorry for this what I did there.
With no argument but return type, नहीं, this is with argument but no return type. Let me change this. Okay, so ये जो अभी अभी हमने किया है ना, ये विद आर्ग्यूमेंट वाला कर लिया, ठीक है। इसको मुझे यहाँ करने दो, ठीक है। ओहो, मेरा रिप्लेस हो गया ना, सॉरी। हम्म, और हमने यहाँ पर ये चौथे वाला कर लिया, बट नो इशू, कोई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अभी मैं तीनों को दोबारा बता देती हूँ। ओके, मैंने हेडिंग को पढ़ा नहीं। ओके, देखिए अब इसके अंदर क्या चीज़ हो रही है, no argument no return type. So we don't have any argument and this function is not returning you anything, that is normal function. आप उसको कॉल कर रहे हो और वो आपको आपके लिए काम है जो कर रहा है। ओके, अब एक फंक्शन जिसमें आप आर्ग्यूमेंट्स यानी कि वैल्यूज़ को भेज रहे हो, वो एक्सेप्ट कर रहा है बट कुछ रिटर्न नहीं हो रहा है, वो आपको काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट आपने भेजा है यहाँ से, ठीक है, और आप वहाँ से आंसर्स को रिटर्न भी कर रहे हो। मीन्स टू से कि आपने कोई वैल्यू भेजी, उसने काम किया, अब वो वापस से आपको आंसर ला करके दे रहा है। That is with argument and return also. But ऐसा भी हो सकता है जब आप कोई आर्ग्यूमेंट भेजोगे नहीं बट वो आपको रिटर्न कर सकता है, जिसके लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं, आ, इसको हटाने वाले हैं। ओके, और यहाँ पर हम इसको हटाने वाले हैं एंड इसको एन से एम, चाहे एम को एन, कुछ भी करो। तो एक बार हम इसको रन करते हैं, तो जैसे मैंने कहा आठ, तो इवन इवन इवन, जैसे मैंने कहा नौ, तो आ, एक सेकेंड, हमने कोई वैल्यू डाली ऐसी वैसी? Okay, why we are getting here an error? Actually the reason behind that, uh, we are sending here क्या, एक स्ट्रिंग, और स्ट्रिंग और स्ट्रिंग आपस में मल्टीप्लाई नहीं हो सकती। So what we need to do, मुझे यहाँ पर कोई इंटीजर देना पड़ेगा रेप्लिकेशन के लिए, ठीक है। तो मैंने कहा नौ, सो अब आपके पास इवन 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 है जो आएगा। ओके कूल। बात यहाँ पर ये नहीं है कि ये आंसर क्या आ रहा है, बात यहाँ पर ये है कि ये एक्ट कैसे कर रहा है, वो जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो आप इस चीज़ को ध्यान दे करके, आवश्यकता दे करके इसको समझिए कि नो आर्ग्यूमेंट, आप कोई आर्ग्यूमेंट भेज रहे हो, नहीं मैम कुछ नहीं भेज रहे, कुछ एक्सेप्ट हो नहीं रहा, वैल्यू आई, काम हुआ, रिटर्न हुई वैल्यू जिसने कॉल किया इसको, इसने रिसीव किया, अब आप उसको उतनी बार रेप्लिकेट कर रहे हो। अगर यहाँ आ जाता तो ये दो आपको रिटर्न करता, इसमें ट्रांसफ़र होता और दो बार इवन इवन। तो मतलब आपको क्या समझ में आया, no argument no return type, you are just calling to that function, that function is doing some work for you and print कर रहा है वहीं पर, ठीक है। And with argument but no return type, you have, आपके पास में वैल्यूज है, भेजी, काम हुआ, that's it. Okay, Then आपके पास में no argument but return type, तो आप यहाँ से कोई आर्ग्यूमेंट नहीं भेज रहे हो, जस्ट कॉल कर रहे हो, काम हो रहा है, वापस आंसर आपको मिल रहा है। विद आर्ग्यूमेंट आपने आर्ग्यूमेंट्स भी भेजे और आंसर भी आपको रिटर्न हुआ। सो, जो फंक्शन कॉल करता है आंसर उसी को रिटर्न मिलता है। यानी कि यहाँ पर 10 फंक्शन होते और 10 फंक्शन कॉल हो रहे होते तो जो फंक्शन जैसे एक्ट करना चाहिए, अगर उसमें रिटर्न लिखा है तो वो रिटर्न करेगा, नहीं लिखा है तो नहीं करेगा। और रिटर्न हमेशा उसको होगा जिसने उसको कॉल किया है। मतलब अगर मैं किसी को मैं शाहरुख को कॉल करूँ तो शाहरुख मुझसे बात करेगा ना, किसी और से तो नहीं करेगा उस, उसी फ़ोन कॉल फ़ोन कॉल के ऊपर। तो मतलब जिसने कॉल किया है जवाब उसको ही मिलता है, ठीक है। ओके, रिटर्न हमारा कीवर्ड है, वो फंक्शन नहीं है। प्रिंट फंक्शन में आंसर प्रिंट होता है, रिटर्न हमारा फंक्शन की बॉडी के अंदर यूज होता है तो वो आपको आंसर रिटर्न करता है। अब रिटर्न के बारे में चीज़ें जान लीजिए कि रिटर्न जहाँ पर भी आप यूज़ करोगे ना, वो आपके फंक्शन की अंतिम लाइन होगी। जी हाँ बिल्कुल। जैसे कि अगर हम यहाँ पर इसमें से सब कट करते हैं, दोबारा बनाते हैं, रिटर्न, रिटर्न एक कीवर्ड है तो आर छोटा होना चाहिए, इसलिए मैंने बड़ा लिखा है यहाँ पर आ, ताकि वो कीवर्ड ना हो, है ना। So p is equals to two and या फिर मैं ऐसा करती हूँ रिटर्न, ठीक है, मैंने कहा 90, ओके, तो मैं यहाँ पर प्रिंट करा लेती हूँ रिटर्न को। सो, मैंने कॉल किया और मुझे आंसर 90 मिला, सुपर कूल। अब देखिए मैं अगर प्रिंट के बाद में कुछ भी लिखती हूँ तो वो लाइनें मेरी नहीं चलेगी। तो रिटर्न क्या हो गया, आ, मैंने प्रिंट के बाद बोला नहीं, रिटर्न के बाद आप कुछ भी लिखते हो ना तो वो आपका नहीं चलेगा। तो मतलब कहने का कि रिटर्न आपके फंक्शन में आपने जहाँ पर भी यूज़ कर दिया ना तो वो आपकी एक लास्ट लाइन हो जाएगी, ठीक है। ये वाली चीज़ आपको याद रखनी है। ओके कूल। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप फंक्शन के अंदर आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपको आंसर रिटर्न होगा, जैसे कि अभी मैंने इसको कॉल किया, इसने ओके प्रिंट कर दिया, बट what about ये बाहर वाला प्रिंट, ये क्या प्रिंट कराएगा, because कुछ तो रिटर्न हो नहीं रहा। ऐसे केस में ये आपको कीवर्ड देगा नन, यानी कि प्रिंट के अंदर आपने एक ऐसे फंक्शन को डाला जो कुछ रिटर्न करता ही नहीं है, तो आपके पास में नन प्रिंट होगा, ठीक है। ये फंक्शन कैसे चला, लुक it there guys, इसको ध्यान से समझो कैसे चला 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 चला। फंक्शन ये रहा, इसको कॉल किया, इसने ओके प्रिंट किया, कूल। व्हाट अबाउट ये प्रिंट फंक्शन, जब आपको इससे आंसर कोई नहीं मिला है तो ये आपको नन रिटर्न करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। सो नोट डालिए कि return statement ends a function. Return जहां पर भी लिखा है वो आपके फंक्शन की लास्ट लाइन है। अगर आप रिटर्न के बाद में कोई भी चीज़ लिखते हो तो वहाँ पर आपका कंपाइलर नहीं पहुँच पाएगा, ठीक है। सो, अब अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करती हूँ, मैंने कहा I am before return, तो यहाँ से आप रिटर्न हो लिए, यानी कि ये इकलौती एक ऐसी लाइन है जिसमें लिखा है hi I am after return, ये नहीं चलेगी।
आपके पास क्या प्रिंट होगा, hi I am before return, यानी कि अगर हम पेन चेंज करें तो ये, then आपके पास bye bye. Okay cool fine. After return no statement will execute, ये चीज़ बार बार मैंने आपको बता दी। And after return cursor will move back to the calling function, nothing will run after the same, after the return in the same function. ठीक है, अगर आप रिटर्न कुछ नहीं करते हैं, uh, जैसे कि इसमें जो भी काम हुआ यहाँ हुआ, uh, लेकिन ए में क्या जाएगा, तो ए में नन प्रिंट हो जाएगा, जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बताया। हम हाँ रिटर्न देखो एक से ज़्यादा चीज़ें भी हम रिटर्न कर सकते हैं, जैसे कि जो हमारी अगली क्लास है उसमें रिटर्न मल्टीपल ही लिखा हुआ है, उसका जो टाइटल देखेंगे। बट मैं इसमें आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप रिटर्न कर रहे हो ना, तो जैसे मैंने कहा nine comma eight comma eight है ना, तो अब ये मल्टीपल वैल्यूज़ रिटर्न हो रही है in the form of a tuple, because that's your tuple. So वो ट्यूपल में बंच बना करके आपको वैल्यूज़ को भेज रहा है। ठीक है, तो यानी कि आप कुछ भी रिटर्न कर सकते हो। जैसे मैंने कहा nine plus nine plus eight plus six multiply two, ऐसा कुछ कर रही हूँ। ठीक है, तो आपके पास में देखिए आंसर कैसे आ रहा है, ये कैलकुलेट होकर के the answer return हो रहा है आपको। ठीक है, तो आप यहाँ से कुछ भी रिटर्न कर सकते थे। आप कहते हो कि मैम मैं क्या डिक्शनरी रिटर्न कर दूँ, मैंने कहा yes you can return the dictionary also. तो जब आप डिक्शनरी रिटर्न करेंगे तो आपके पास डिक्शनरी रिटर्न हो जाएगी। आप यहाँ पर डॉट वैल्यूज़ लिखोगे तो सिर्फ उसकी वैल्यू रिटर्न होगी। आप यहाँ पर डॉट कीज़ लिखोगे तो कीज़ रिटर्न होगा। आप यहाँ पर एक लिस्ट लिखोगे तो आपकी एक लिस्ट रिटर्न होगी। आप इंटीजर दोगे इंटीजर होगा, ट्यूपल स्ट्रिंग व्हाटएवर आप रिटर्न कर सकते हो। रिटर्न का मतलब है आंसर को वापस देना, रिटर्न करना। Return is a keyword also. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी कि रिटर्न आपके फंक्शन की लास्ट लाइन है। रिटर्न के बाद में आप जो भी लिखते हो वो आपका नहीं चलता है। आ, चलने का मतलब है not unreachable होगा, हो गया है ना। ओके, सो ये सारी चीज़ें करी। अब अगली जो हमारी क्लास है ना उसके अंदर हम ये मल्टीपल रिटर्न को ही देखने वाले हैं। ठीक है, रिटर्न के ऊपर ही हम चीज़ें करेंगे, मल्टीपल वैल्यूज़ किस तरीके से रिटर्न होती हैं, तो इसको हम बहुत डीप से जानेंगे। एंड तो चलिए फिर हम उड़ते हैं इस बटरफ्लाई की तरह और अलविदा लेते हैं। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, और अपने विचारों को ज़रूर प्रकट करना कि यस आपको ये लेक्चर सीरीज़ कैसी लग रही है। ठीक है, सो बाय बाय।